दोस्तो नमस्कार दोस्तो उस द्रिस्ट की कलपना कीजिए जब एक महिला के साथ सामोहिक दुसकर्म का दोसी और उसकी बेटी के साथ दुसकर्म के प्रयास का दोसी ब्यक्ती अदालत में खड़ा होकर यह पील करें गिड़गिड़ाए कि मुझे इस बिना पर राहत दे दी रहम कर दिया जाए कि मेरी दो बेटियों की अभी साधी नहीं हुई है यह उसकी दो बेटिया है और उनकी साधी करनी है इसलिए उसे सजा में राहत दे दी जाए यह वह व्यक्ती कह रहा है अदालत में उस अदालत से जो अदालत उसे एक महिला के साथ सामोहिक दुसकर्म क दोसी मान चुकी है और एक नबालिक के साथ दुसकर्म के प्रयास का भी दोसी मान चुकी है उस अदालत पे यह व्यक्ति ऐसी अपील कर रहा है जी हाँ यह वह व्यक्ति है जो सपासरकार में मंत्री था और सत्ता के नसे की मेचूर हो करके एक महिला की इज़त को तार-तार कर दिया तब तक अदालत में इतने सबूत इकठा हो गए थे कि अदालत ने इस आरोपी को ना केवल दोसी माना बल्कि पूरी उम्र जेल में रहने की सजा सुनाई है जी हाँ यह व्यक्ति है समाजवादी पार्टी का पूर्व विधायक उत्तर प्रदेश का पूर्व मंत्री और अमेठी जिले की बिधान सवा शीट से बिधायक रहा गायत्री प्रजापती गायत्री प्रजापती पर यह रोप एक महिला ने दुसकर्म के लगाए थे कि उसने उसके साथ और उसकी नवालिक बेटी के साथ जबरन दुसकर्म किया प्रताडित किया और इस केस में अब अदालत ने गायत्री प्रजापती को अंतिम सांस तक जेल में रहने की सजा सुनाई है जब अदालत ये सजा सुना रही थी तब वह वेल चेयर पर अदालत में उपस्थित हुआ था और अदालत से गड़गडाते हुए यह अरजी की यह गुहाल लगाई यह विने किया कि उसकी दो दो बेटियां हैं जिनकी अभी साधी नहीं हुई है और इसलिए उस पर रहम किया जाए सोचिए कि रहम की ये भीक मांगने वाला तब सत्ता के नसे में चूर होके जब किसी महिला की इज़त के साथ खिलवार कर रहा था उसकी मासूम बच्ची के साथ की इज़त को तार-तार कर रहा था तब उसे अपनी बेटियों का ख्याल नहीं आया यह भी ख्याल नहीं आया कि वह जो कर रहा है जिसके साथ कर रहा है वह भी किसी की मावहन और बेटी है तो ऐसे दूराचारी बल्कि यह सामोहिक दूराचार किया गया था जिसमें ये विशेश अदालत ने सजा सुनाई है मामला यह है कि पूर्वमंत्री गायतरी प्रसात प्रजापती यह मुश्के दो सहयोगी असोग तिवारी और असीश सुकला को EMP MLA कोट ने सुकरवार को उम्रकैद की सजा सुनाई है आईसी उम्रकैद जो उसकी अंतिम सांस तक जेल में बितानी होगी विशेश ने आदिश पवन को मार रायने इनहें गैंग रेप सामुहिक दुसकर्म यो नावालिक के साथ दुसकर्म के प्रयास के मामलों में दोसी माना है तीनों को अंतिम सांस तक उम्रकैद की सजा के साथ ही दो-दो लाख रूपए का जुर्माना भी लगाया गया है अदालत ने कहा है कि दोसियों दौरा किया गया अपराद गंभीर प्रकृती के है जिसका समाज पर असर पढ़ता है सहायक जिला सासकी अधिवक्ता यसन राय वा विशेश अधिवक्ता रमेश कुमार सुकल का तर्क था सर्वोच नियाले के 16 फरवरी 2017 को दिये गए आदेश के बाद गौतम पल्ली थाने में 18 फरवरी 2017 को सपा सरकार के समय खनन मंत्री रहे गायत्री प्रसाद प्रजापती, असोक्तिवारी, अमरेंदर सिंग, उर्फ पिंटू सिंग, विकास, बर्मा, चंदरपाल, रुपेश स्वर्व, उर्फ रुपेश, यो मासीश कुमार के विरूत दर्ज किया गया था यह मामला विवेचना के बाद पुलिस ने अदालत में अरोप पत्र पेश किया था, कोट ने कहा कि अर्थदंड जिसके बाद इसकी इतने दिनों तक सुनवाई चली और अब आदालत ने फैसला दिया है अदालत ने अपने फैसले में कहा है कि अर्थदंड की रासी पीडिता के चिकत सगी खर्चेवा पुनरवास के लिए किये जाने का प्रोधान है प्रंतु प्रस्तुत मामले में पीडिता जो की लड़की की मां का आच्रण ऐसा नहीं रहा है उसे जुर्माने का भुकतान किया जाए बता दें कि उसकी मां आरोप लगाने के बाद मुकर गई थी अपने आरोपों से जिससे आदालत खपा रही है इसलिए उसे जुर्माने की रासी का भुकतान नहीं करने का आदेश दिया है जहां तक दिती पीडिते आनि उनकी बीटी का प्रस्न है यद्दे पिवह भी पस्चिम रोही हुई है मा के इनकार के बाद हलाकि वह अपने आरोपों पे डटी रही लेकिन अंतिम समय में उसने भी आरोपों से इनकार कर दिया था तो माना जा रहा है कि मा और बेटी ने दबाओं में यह कृत किया था अदालब ने कहा है कि इस मामले में पीडित आवास्तों में पीडित है जिसको पुनरवास की आशोकता है ऐसे में अर्थ दंड की पूरी रासी दिती ये पीडिता को दी जाएगी यहनि कि मा कोना दे कर उसकी बेटी को जो जुर्माने की रासी है वह दी जाएगी पूर मंत्री के साथ उसके दोस्तायोगी को भी आजीवन कारावास हुआ है विशेश नयादेश ने दो दोस लाख रुपय का जुर्माना भी सुनाया है तो इस मामले में बताया जाता है जो खबरें आई हैं उसके अनुसार गायती प्रजापती के खिलाब पीडित्या ने वर्स 2016 में आरोप लगाया था डेजीपी से सिकायत की थी तब उसने बिल्कुल यह नहीं सोचा था कि मामला इतना आगे बढ़ जाएगा और एक मंत्री सत्ताधारी मंत्री पर इस तरह का आरोप कितना आगे बढ़ पाएगा यह सफल हो पाएगा वो उसकी कलपना भी नहीं की थी लेकिन जब वर्स 2017 में सुप्रीम कोट ने गायतीरी के खिलाब फिफाईयार दर्ज करने का आदेश दिया तो उसके बाद से मामला चर्चा में आया और चारो तरफ फिर हड कंप मच गया और उस फिर गायतीरी को भी लगा कि मामले में फस सकता है इसलिए उसने अपनी वैसी चाले चलने शुरू कर दी जिससे वो अपने इस मामले में बचाव कर सके गौतम पली थाने में मुकदमा दर्ज होने के बाद से ही गायतीरी की मुसेवते बढ़ती चली है हलाकि इन चार सालों में गायतीरी और परचितों नों पीडिता के बयान बदलवाने और समझोते के लिए कई जतन कर डाले लेकिन कोई प्रयास काम नहीं आया गायतीरी के किलाफ पीडिता कही आरोप लगाती रही इसी बीच गायतीरी ने पीडिता के नाम पर काफी जमील लेख दी रूपय का भी देने का भी आरोप लगा यह बातें तब खुली जब गायतीरी परजापती के कमपनी के एक पूर्वन देशक ब्रिजभुवन चौबे ने गोमती नगर बिस्तार थाने में गायत्री उनके बेटे अनिल और रेप पीडिता के खिलाफ यफाईयार दर्ज कराई लखनौ के गोमती नगर थाने में बुरिजभुवन ने आरोप लगा है कि पीडिता को बयान बदलने और फिर चुप रहने के लिए गायत्री ने उनकी जमीन पीडिता के नाम कर दी करीब 85 लाग का प्लाट पीडिया के नाम कर दिया गया था जिसको पैसा बुर्विजभुवन को नहीं दिया गया था और ये जबरजस्ती कर दिया गया था पीडिया के समझवता करने पर गायतरी को लगने लगा था कि अब मामला उनकी पच्छ में चला जाएगा मगर कुछ समय बाद ही बुरुजभुवन चौबे के कई राज खुलने से पूरा मामला फिर पलड गया बुरुजभुवन ने उनके कई राज सामने रख दिये उन्होंने बकाइदा प्रेस कंफरेंस कर गायतरी पर कई आरोप लगा इसके बाद गायतरी ने कई और चाले चल वह कहती रहे एक सजा दिला कर रहेगी लेकिन ऐसा बताया जाता है कि बाद में दुसकर्म पीडिता की बेटी भी समझवते के लिए राजी हो गई लेकिन तब तक कोड को ऐसा उकता सबूत मिल चुका था जिसमें वह गायतरी प्रजापती को सजा सुनाने में सच्छम अदालत ने कहा है कि वादनी यम दोनों गवाहों का आचरण और कृत्य नियाले की अंतरात्मा को जगजोड देने वाला है यह न्याइक प्रक्रिया के दुरुबियो की स्रेणी में आता है अदालत ने कहा है कि गवा राम सिंग राजबूत साच्छी आंसु ने साच छिप कोट ने कहा कैसा लगता है कि डिल की संभावना के इंतजार के चलते अंसु 17 बार संबन भेजने के बावजूद कोट में पेश नहीं हुआ अदालत ने जिक्र किया है कि साची राम सिंग राजबूत अंसु गोड घटना के चस्वदीद गवाह नहीं है परस्तितियों का र आरोप लगाया था कि पर्थम पीडित्या मा ने भले ही भी से सदालत के समच बयानों से भटकने का प्रयास किया है लेकिन उसके मजिस्टेट के समच दिये गए पहले बयान में ना सिर्फ गायतरी प्रजापती और अन्य दोनों आरोपियों द्वारा सामोहिक दुराचार बलकि नावालिक बच्ची से दुराचार का प्रयास का भी आरोप लगाया है गायतरी के घर चाय में नसा देने की बात कही है कोट ने कहा है कि पीडिता मा के कलम बंद बयानों से अभियुक्तों के संदर्व में साच्छों की पुष्टी होती है अदालप ने कहा कि गायतरी ने परियापत आउसर की बावजूद बचाओं में साच्छ पेस नहीं किया उसे साइद उमीद रही होगी कि वो पीडिता से बयान बदलवाने के बाद इस मामले में अदालत उसे बरी कर देगी आदालत ने पीडिता के पच्छ द्रोही होने पर कटूटी पड़ी की है कहा है कि अभियुक्त गण 2017 से जेल में हैं ततकालिन मंत्री गायतरी की पार्टी की सरकार भी प्रदेश में नहीं है ऐसी दसा में नहीं माना जा सकता कि पीडिता ने आरोपियों के भैसे बयान बद कर रही है वादनी लालची है जो लालच के चलते आरोपियों से मिलकर कोट में जूठी गवाही दी है अब बता दें कि गायतरी 2012 में पहली बार समाजवादी पार्टी के टिकड़ पर अमेठी से विधायक चुने गए थे उन्होंने कांग्रेश की कदावर नेता डाक्टर स कर्मों की वज़ा से ये मामला तो आया ही जिन में उनको सजय हुई है एक खनन का आरोप भी लगा था का अबैद खनन से उन्होंने आकूद संपत्ती कमाई है और बहुत भरस्टा आचार किया है इसके भी उन पर आरोप लगे हैं जो मामला अभी अदालत में विचारा दें सपाकाल में खनन मंत्री रहे गायतरी का राजनितिक केरियर एक ही पारी के बाद खत्रेम पड़ गया सपा तो गिरिपतारी से ही दूरी बनाए है गायतरी कभी सपा के कद्दावर नेताओं में सुमार थे अकले सरकार में वो अकेले से मंत्री रहे जिने इतनी जल्दी तरक अदालत का आरोप है कि निड़े सुना जाने के समय जिला सास की अधिवक्ता फोद्दारी मनोच्त्रिपाठी के साथ मुकद्वे की परिवी करने वाले सरकारी वकूल भी मौजूद थे अदालत साच्छी पीडिता, साच्छी राम सिंग, अंतिम साच्छी अंसु गोड के पर संतोस जनक नहीं रही, संतोस जनक थी पड़ी नहीं कि इन गवाहों पर नयाले का सायोग न करने, समय से साच्छ पेश न करने और कोड के सामने जूट का साथ देने का भी आरोप लगा तो इस मामले में कब क्या हुआ वर्स 2013 में चित्रकूर के रामघाड पर गंगा आर्थी के दवरान पूरुंबंत्री गायत्री से पीडिता की मुलाकात हुई थी ऐसा बताया जाता है 17 अक्टूबर 2016 को पीडिता ने गायत्री और साथियों के खिलाब सामुहिक दुराचार की डीजीपी से सिकायत की 16 फर्वरी 2017 को सुप्रीम कोट ने पीडिता की एफाई यार दर्च करने का आदेश दिया 18 जुलाई 2017 को गायत्री प्रजापती विकास बर्मा सी सुकला सी असोक्तिवारी के खिलाब धारा 376 डी 354 ये वन 509 504 506 आई पीची की धारा 5 जी धारा 6 पाक्सो एक्ट में आरोप तैंकिये गये दो नॉम्बर दोजार इकीस सभी को सभी आरोपियों को कोड के बयान दर्च किये गए और दस नॉम्बर दस नॉम्बर दोजार इकीस को गायत्री असोक्तिवारी असीस को दोसी करार देने के साथ अदालत ने पिंटू विकास बर्मा चंदरपाल रूपेश को दोस मुक्त करने के आधेश दे दिये दस नॉम्बर दोजार इकीस को और बारा नॉम्बर दोजार इकीस को गायत्री प्रजापति असोक असीस को कोड ने आजीवन कारावास की सजा समेत दो दो लाग रूपे का जुर्माना सुनाया है धन्यवाद दोस्तों उमेद करता हूँ कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा नमस्कार